क्या BJP CM Yogi Adityanath को चीफ मिनिस्टर की कुर्सी से हटाने वाली है? ये सवाल कई दिनों से चल रहे होंगे आपके दिमाग में, लेकिन यही सवाल uttar pradesh के लोगों से भी पूछा गया कि क्या सच में BJP CM को हटाने वाली है क्या? कोई और CM होने वाला है क्या? क्या UP BJP में जो बवाल हो रहा है उसका जो ठीकरा है वो CM Yogi Adityanath पर फोड़ा जाएगा क्या? इन सभी सवालों को uttar pradesh वासियों से पूछा गया। किसने पूछा? सी वोटर ने पूछा। सी वोटर ने एक सर्वे किया इन्हीं सवालों के साथ uttar pradesh के लोगों के साथ, और उनका क्या जवाब था आप सुन के हैरान हो जाएंगे। बिना किसी देरी के सबसे पहले आपको सर्वे पे लेके चलते हैं। लोगों ने क्या कहा, क्या-क्या सवाल पूछे गए थे और क्या सच में yogi adityanath को कुर्सी से हटाया जाने वाला है, इन सब को लेके योगी वासियों ने, uttar pradesh वासियों ने जवाब दे दिया है। सबसे पहला सवाल था, BJP में CM yogi को हटाने की तैयारी कैसी चल रही है? बयालीस प्रतिशत लोगों ने कहा कि हाँ, CM Yogi Adityanath को हटाने की तैयारी चल रही है, लोग वहां पे चर्चा कर रहे हैं, पार्टी के अंदर ऐसी बातें हो रही हैं। चर्चा हो रही है अट्ठाईस दशमलव छह प्रतिशत लोगों ने कहा, यानी अट्ठाईस परसेंट लोगों का मानना है कि हाँ, शायद इस बात पे पार्टी के अंदर चर्चा हो रही है, उन्हें हटाया जा सकता है। वहीं बीस दशमलव दो प्रतिशत लोगों ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। अब यहां पे सबसे बड़ा गेम है, ये जो बयालीस प्रतिशत का आंकड़ा है और ये जो अट्ठाईस दशमलव छह प्रतिशत का आंकड़ा है, अगर आप इसे मर्ज के, मर्ज कर लीजिएगा तो लगभग लगभग ये सत्तर प्रतिशत के आसपास पहुंच जाता है। सत्तर प्रतिशत बहुत बड़ा नंबर होता है। ये जो चर्चा हो रही है, ये लोग कह रहे हैं कहीं ना कहीं इनका भी ऐसा सोचना होगा कि हाँ, शायद ऐसी चर्चा हो रही है, पार्टी के अंदर ऐसी बातें चल रही हैं। और ये जो बयालीस प्रतिशत लोग हैं वो तो मान, मान ही चुके हैं कि हाँ, CM Yogi Adityanath को हटाने की तैयारी चल रही है। अब ऐसे में uttar pradesh के उपचुनाव पे हो सकता है कि अगर इतने लोग ये सोच रहे हैं कि हर CM को हटाने की तैयारी हो रही है तो कहीं ना कहीं BJP को यहाँ पे नुकसान झेलना पड़ सकता है, क्योंकि ये बातें BJP को बदलनी होगी लोगों के दिमाग से कि CM Yogi Adityanath को हटाने की तैयारी चल रही है, क्योंकि आने वाले दिनों में उपचुनाव होने वाले हैं। और इसी वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की थी और यूपी के मिनिस्टर्स के साथ तो अलग से एक और बैठक की थी, बड़ी बैठक की थी, जिसमें यह संदेश देने की कोशिश किया गया था कि uttar pradesh में सब कुछ ठीक है। अगला सवाल पूछा गया, अगर योगी को हटाने की तैयारी है तो क्यों हटाया जा रहा है? इस सवाल पे पार्टी का एक तबका नाराज है। ऐसा पच्चीस दशमलव पांच प्रतिशत लोगों ने कहा कि पार्टी का जो एक तबका है वो yogi adityanath से नाराज है, इसी वजह से उन्हें हटाने की बात की जा रही है। वहीं आठ प्रतिशत लोगों ने कहा कि गठबंधन सहयोगियों का दबाव है। अब uttar pradesh में विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी है BJP. BJP के जितने भी सहयोगी हैं उनके पास इतनी ताकत नहीं है कि वो CM Yogi Adityanath को हटाने की मांग कर दे, लेकिन फिर भी आठ प्रतिशत लोगों का मानना है कि गठबंधन सहयोगी कह रहे हैं कि उन्हें हटा दिया जाए। वहीं तेरह दशमलव नौ प्रतिशत लोगों ने कहा कि पार्टी का एक जो तबका है वो नाराज है और गठबंधन सहयोगियों का दबाव है। मतलब तेरह परसेंट लोगों का ये नंबर वन वाला जो ऑप्शन है और नंबर टू वाला जो ऑप्शन है वो मान्य है। मतलब तेरह परसेंट लोग दोनों मानते हैं कि पार्टी में लोग नाराज भी हैं और सहयोगियों का दबाव भी है। और इसके अलावा ग्यारह दशमलव छः प्रतिशत लोगों का कहना है कि नहीं हटाए जाएंगे, किसी का कोई दबाव नहीं है, बस बातें ऐसी फिजूल की हैं, उन्हें कहीं नहीं भेजा जा रहा, कहीं नहीं हटाया जा रहा। अच्छा, वैसे ये जो पिछला वाला सर्वे बताया मैंने उसमें भी ग्यारह दशमलव छः परसेंट लोगों ने कहा था कि नहीं, उन्हें नहीं हटाया जाने वाला, ये सब बातें फिजूल की हैं। अगला जो क्वेश्चन था वो था कि अगर योगी को हटाने की तैयारी है तो क्यों उन्हें हटाया जा रहा है, ये मैंने आपको बता दिया। योगी विवाद में पार्टी नेतृत्व का क्या स्टैंड है, BJP का जो पार्टी नेतृत्व है वो क्या सोचता है उनको हटाने के बारे में, उनके विवाद को लेके। चौंतीस दशमलव आठ प्रतिशत लोग yogi adityanath के साथ हैं। ऐसा लोगों का कहना है कि जो योगी विवाद में जो पार्टी का नेतृत्व है वो उनके साथ है, यानी CM yogi के साथ है। अगर CM yogi के साथ नेतृत्व है तो उन्हें कोई हटा नहीं सकता है। अट्ठाईस दशमलव नौ प्रतिशत लोगों ने कहा कि हटाने की सोच रहे हैं, मतलब जो पार्टी नेतृत्व है वो CM को हटाने के बारे में सोच रहे हैं, ये अट्ठाईस दशमलव नौ प्रतिशत लोगों ने कहा। वहीं सात दशमलव दो प्रतिशत लोगों ने कहा कि मध्यस्थता की कोशिश की जा रही है, जैसे कि हमने देखा भी हाल फिलहाल में कि कैसे दिल्ली में हाईकमान मीटिंग हुई, pm modi भी उसमें मौजूद रहे, जेपी नड्डा भी उसमें मौजूद रहे हैं और ये जो मध्यस्थता वाली बात है इसी पे चर्चा की गई और एक मैसेज देने की कोशिश की गई कि uttar pradesh में सब कुछ ठीक है। छह दशमलव चार प्रतिशत लोगों ने कहा कि राज्य के नेतृत्व पर छोड़ दिया गया है ये, मतलब बेसिकली राज्य का जो नेतृत्व है, जो पार्टी है, BJP जो पार्टी है, uttar pradesh जो BJP है, उसके ऊपर छोड़ा गया है कि वो जो अपना मत है वो सामने आके बताएं और इस बात को सॉल्व करने की कोशिश करें। अगला है उपचुनाव के नतीजों का CM yogi पर कितना असर होगा। हमने राजनीति की रेस में शुगेश सर से भी जाना था कि जो uttar pradesh का उपचुनाव है वो कितना ज़बरदस्त और कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है। yogi adityanath की परीक्षा है ये। अगर ये परीक्षा yogi adityanath पास कर जाते हैं तो हाला आला कमान तक ये बात पहुंचा सकते हैं कि हाँ, अगर आपने मेरे कहने पे चुनाव लड़ा होता तो आप जैसे उपचुनाव जीते वैसे ही आप लोकसभा चुनाव भी जीत सकते थे। अब ऐसे में अड़तीस दशमलव नौ प्रतिशत लोगों का कहना है कि अच्छे नतीजों से मजबूत होंगे yogi adityanath, अड़तीस दशमलव नौ प्रतिशत लोगों का ऐसा मानना है। वहीं पच्चीस दशमलव छह प्रतिशत लोगों का मानना है खराब नतीजे CM yogi adityanath को कमजोर कर सकते हैं। वहीं सत्रह दशमलव एक प्रतिशत कोई असर नहीं होने वाला, मतलब सत्रह परसेंट लोग मानते हैं कि उपचुनाव में BJP हारे या जीते, CM yogi adityanath वैसे ही रहने वाले हैं और उनकी पर्सनैलिटी पे कोई असर नहीं पड़ने वाला। लेकिन हमने डिस्कस किया था कि ये जो उपचुनाव है वो, वो yogi adityanath की परीक्षा है और इसीलिए उपचुनाव से बहुत पहले ही yogi adityanath ने मंत्रियों की एक टीम गठित कर दी थी, जो दस विधानसभा के जो उपचुनाव होने वाले हैं उसके अलग-अलग इलाकों में उन मंत्रियों की टीमों को भेजा गया था और उनसे फीडबैक और उनको उस ग्राउंड पर काम करने की बात कही गई थी।
योगी विवाद में संघ की भूमिका क्या है, मतलब बेसिकली RSS की भूमिका क्या है। योगी का जो विवाद है, पूरा BJP का जो uttar pradesh का विवाद है, उसमें RSS की भूमिका कितनी रही है। चौवालीस दशमलव छह प्रतिशत लोग मानते हैं कि RSS जो है वो yogi adityanath के समर्थन में है, यानी एक बड़ा तबका मानता है कि RSS yogi adityanath के साथ में है। वहीं बीस दशमलव एक प्रतिशत लोगों का मानना है कि हटाने की सोच रहे हैं, यानी बीस परसेंट लोगों का यह भी मानना है कि RSS भी yogi adityanath को उनकी कुर्सी से हटाने के बारे में सोच रहा है। पाँच दशमलव दो प्रतिशत लोगों का मानना है कि मध्यस्थता की कोशिश की जा रही है, मतलब RSS भी चाह रहा है कि ये जो, अ, जितनी भी झगड़े लड़ाई जो भी बातें चल रही हैं उससे जल्द से जल्द खत्म किया जाए, एक मध्यस्थता किया जाए। इसके अलावा बारह प्रतिशत लोगों का मानना है कि पार्टी नेतृत्व पर वो सारा का सारा फैसला छोड़ दिया गया है, वो डिसाइड करते हैं कि किसे हटाना है, किसे रखना है, कैसे मध्यस्थता करना है। जो अगला सवाल था वो था कि योगी विवाद के पीछे राज्य में BJP की ओबीसी नेताओं की सबसे बड़ी हाथ है कि नहीं है, मतलब यो ओबीसी जो नेता हैं उनका इन्वॉल्वमेंट कितना ज़्यादा है। छत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत लोगों ने कहा कि जो BJP में जो ओबीसी नेता हैं वो yogi adityanath को हटाने के बारे में सोच रहे हैं। तेरह दशमलव आठ प्रतिशत लोगों ने कहा कि हाँ, चर्चा को बढ़ावा दे रहे हैं ऐसे ओबीसी नेता। वहीं पच्चीस दशमलव तीन प्रतिशत लोगों का मानना है कि नहीं, ओबीसी नेताओं का कोई हाथ नहीं है, वो इसमें शामिल नहीं है। पच्चीस परसेंट भी एक बहुत बड़ा नंबर होता है। इसके अलावा नौ प्रतिशत लोगों का मानना है कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, UP BJP में सब कुछ ठीक है, ओबीसी नेता जो है वो BJP और yogi adityanath के साथ हैं। तो मतलब बेसिकली ये एकदम इंपॉर्टेंट सवाल थे कि ओबीसी नेता क्या शामिल हैं, क्या उपचुनाव में के जो नतीजे हैं वो yogi adityanath को इफेक्ट करेंगे, क्या RSS yogi adityanath के साथ है, इसके अलावा क्या yogi adityanath को सच में हटाने की कोशिश की जा रही है। ये ऐसे सवाल है जो uttar pradesh के दिलो दिमाग में बैठे हुए हैं और आज की राजनीतिक चर्चाओं में रोजाना बातें की जा रही है उनके ऊपर। तो ऐसे में क्या yogi adityanath को हटाया जाएगा, uttar pradesh वासियों का क्या सोचना है, ये मैंने आपको बता दिया। अगर uttar pradesh वासी सोचते हैं yogi adityanath को हटाने की बात चल रही है तो कहीं ना कहीं BJP के लिए ये खतरे की घंटी है, क्योंकि BJP लगातार मीटिंग्स, लगातार दोनों नेताओं को साथ में लेके आना, वो सब इसीलिए कर रही थी ताकि uttar pradesh में मैसेज आ सके कि BJP में सब कुछ ठीक है, yogi adityanath और keshav prasav maurya में कोई लड़ाई नहीं है और कोई भी किसी को हटाने नहीं जा रहा है।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.